हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे क्लास सेवेंथ का चैप्टर नाइनटीन आश्रम का anumanit vyay। अगर अभी तक आपने मेरी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए। स्टार्ट करते हैं इसके वर्ड मीनिंग। पहला वर्ड है अनुमान, यानी लगभग, संस्था, आश्रम, सद्भावना, आशा, अतिथियों, मेहमानों, सह परिवार, परिवार सहित, व्यवस्था, प्रबंध, शेष, बाकी, पुस्तकालय जहाँ किताबें रखी जाती हैं, बोझ, भार। अब हम पढ़ेंगे इसके अति लघु क्वेश्चन आंसर। पहला क्वेश्चन है, गांधी जी कौन सा आश्रम बना रहे थे? तो उत्तर है, गांधी जी अहमदाबाद में साबर साबरमती आश्रम बना रहे थे। बच्चों क्वेश्चन ये भी हो सकता है, गांधी जी कहाँ आश्रम बना रहे थे? तो गांधी जी अहमदाबाद में आश्रम बना रहे थे। आप ऐसे लिख सकते हैं। दोनों तरीके से आपको आंसर आना चाहिए। इन बिटवीन ऐसे ही बनते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टू है, गांधी जी ने आश्रम की स्थापना कब की थी? तो गांधी जी ने आश्रम की स्थापना सन 1915 में, जब वे दक्षिण अफ्रीका से लौटे थे, उसके बाद की थी। क्वेश्चन ये भी हो सकता है कब की थी में आपको लघु आएगा तो आपने इसको इतना बढ़ा के लिखना है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, पुस्तकालय में कितनी पुस्तकें रखी जाती हैं? जो आश्रम बनाया था उसके पुस्तकालय में कितनी पुस्तकें रखी गई? तो पुस्तकालय में तीन हजार पुस्तकें रखी जाती हैं या रखी गई। जैसा क्वेश्चन हो वैसा आंसर दीजिएगा। आश्रम में कितने रसोई घर बनाने का लेखा जोखा था? तो आश्रम में तीन रसोई घर बनाने का लेखा जोखा था। क्वेश्चन नंबर फाइव है, स्टेशन से अतिथि और सामान लाने के लिए किस साधन का प्रयोग किया गया? तो स्टेशन से अतिथि और सामान लाने के लिए बैलगाड़ी का प्रयोग करना था। बच्चों क्वेश्चन इसमें अति लघु बहुत सारे बन सकते हैं। आश्रम में कितने लोगों के रहने की व्यवस्था की गई, आश्रम कितने बड़े एरिए पे बना, ऐसे बहुत से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो मैं आपके जो लॉन्ग बना रही हूँ उसी में आप शॉर्ट भी बना सकते हैं। तो शॉर्ट क्वेश्चन है, अगली वीडियो में आप देखेंगे लघु और दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन।